नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका एक बार फिर Bindass Khabray में, जहां पर हम लेकर आते हैं देश और दुनिया की ताजा और काम की खबरें। तो दोस्तों, बिना देरी किए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। और इसी के साथ दोस्तों, आज की पहली बड़ी खबर की ओमिक्रॉन वेरिएंट से देश में कोरोना की तीसरी लहर आना तय। फरवरी में डेली डेढ़ लाख केस आने से मच सकती है तबाही। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि ओमिक्रॉन वेरिएंट का खतरा जहाँ भारत में अपने पैर पसारता हुआ दिखाई दे रहा है, तो वहीं अपने गणितीय मॉडल सूत्र के आधार पर दूसरी लहर की भयावहता का आंकलन करने वाले आईआईटी के प्रोफेसर मनिंद्र अग्रवाल ने तीसरी लहर को लेकर चौंकाने वाला खुलासा किया है। उन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट के भारत में केस आने के बाद कोरोना वायरस की तीसरी लहर नए साल यानी कि जनवरी 2022 में आ सकती है। उन्होंने कहा कि जनवरी और फरवरी में डेढ़ लाख डेली केस पर पीक बनेगा। मनिंद्र अग्रवाल के इस दावे के साथ ही लोगों में दहशत का माहौल बन गया है। तो दोस्तों, जिस तरीके से कोरोना वायरस हमारे देश में धीरे धीरे पैर पसारता जा रहा है, इसको देखकर तो यही लगता है कि सरकार जल्द ही Lockdown लगा सकती है। सरकार ने अभी से ही सख्ती दिखानी शुरू कर दी है। तो दोस्तों, आप भी बताइए, क्या आपके राज्य, आपके शहर में कोई सख्ती या फिर Lockdown जैसे कोई भी अंदेशा हुआ है या नहीं? और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर की देश में मिला ओमिक्रॉन वेरिएंट का एक और मरीज, दक्षिण अफ्रीका से गुजरात लौटा था शख्स। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि भारत में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का एक और केस सामने आया है। इसके बाद देश में ओमिक्रॉन वेरिएंट के मामलों की संख्या दो से बढ़कर तीन हो गई है और ये केस गुजरात के जामनगर में मिला है। बताया तो ये जा रहा है कि गुजरात में अफ्रीकी देश जिम्बाब्वे से लौटा ये शख्स कोरोना के नए वेरिएंट से संक्रमित मिला है। आपको बता दें कि राज्य स्वास्थ्य विभाग ने जानकारी देते हुए बताया कि गुजरात में ओमिक्रॉन का पहला मामला जामनगर में सामने आया। जिम्बाब्वे से आया एक व्यक्ति ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित था, उसका सैंपल पुणे भेज दिया गया है। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर कि किसानों के खाते में आएंगे चार हजार रूपए, जल्द करें ये काम वरना अटक सकते हैं पैसे। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने किसानों के पीएम किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत की है। इस स्कीम के तहत उनके खाते में तीन किस्तों में छह हजार रूपए ट्रांसफर किए जाते हैं। अब पीएम किसान योजना की दसवीं किस्त जारी होने वाली है और अब तक लाभार्थियों को दो हजार रूपए की नौ किस्त मिल चुकी है। अब उन्हें अगली किस्त का इंतजार भी है। हालांकि कुछ किसानों को नौवीं किस्त के पैसे नहीं मिले थे। अब उनके अकाउंट में दोनों किस्त मिलाकर चार हजार रूपए आएंगे। पर यहाँ पर आपको बता दें कि किसानों के खाते में पैसे पंद्रह दिसंबर को आना शुरू हो जाएगा। ऐसे में लाभार्थियों का आधार नंबर उनके Bank खाते से लिंक होना जरूरी है। हालांकि कई मौके पर किसानों ने बताया कि उन्हें पैसे नहीं मिले हैं। ये मुख्य रूप से आधार और Bank खाता नंबर जैसी महत्वपूर्ण जानकारी गलत देने के कारण होता है। हालांकि अगर लाभार्थियों से फॉर्म भरने में गलती हो गई है तब भी वे ऑनलाइन पीएम किसान की वेबसाइट पर जाकर इसको सुधार सकते हैं। अगर आप इसे सही से सुधार पाएंगे तो आपकी अगली किस्त बिल्कुल नहीं रुकेगी। तो दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताएं क्या आपको भी पीएम किसान का पैसा मिलता है या नहीं। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर की मदुरै में कड़े हुए और कोविड 19 के नियम, बिना वैक्सीनेटेड नहीं मिलेगा किसी को भी होटल, न होगी मॉल्स में एंट्री। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि भारत में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने दस्तक दे दी है। देश भर में नए वेरिएंट को गंभीरता से लिया भी जा रहा है। तमिलनाडु के जिले मदुरै में कोविड 19 के नियमों को एक बार फिर से कड़ा कर दिया गया है। आपको बता दें कि मदुरै जिले प्रशासन ने कहा है कि बिना टीकाकरण वाले लोगों को होटल, शॉपिंग मॉल्स और अन्य व्यावसायिक प्रतिष्ठानों जैसे सार्वजनिक स्थानों में एक सप्ताह के बाद प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो दोस्तों, जिस तरीके से सरकार धीरे धीरे ही सही पर सख्ती लगाती जा रही है और धीरे धीरे ही Lockdown को फिर से संपूर्ण Lockdown में बदलने की कोशिश कर रही है, तो आप भी सावधान रहिए और सुरक्षित रहिए। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर कि 7 दिसंबर को खत्म हो जाएगा किसान आंदोलन। एसकेएम की बैठक में शामिल हिम्मत सिंह ने किया दावा। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि किसान आंदोलन वापसी की नई तारीख आ गई है। आपको बता दें कि सिंघू बॉर्डर पर संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक में शामिल हिम्मत सिंह गुर्जर ने दावा किया कि आगामी 7 दिसंबर की बैठक में आंदोलन की वापसी का ऐलान हो सकता है। हिम्मत सिंह गुर्जर ने कहा कि मुआवजे पर गृह मंत्रालय से बात हो गई है। पंजाब मॉडल पर मृतक किसानों के परिवारों को मुआवजा मिलेगा। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर की ओमिक्रॉन के खतरे के बीच बीते 24 घंटे में मिले हैं कोरोना के 8,603 नए मामले, जबकि 415 मरीजों की मौत। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि ओमिक्रॉन के खतरे के बीच देश में कोविड 19 के 8,603 नए मामले सामने आए और 415 लोगों की मौत हो गई, जिसके बाद कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर अब तीन करोड़ छियालीस लाख चौबीस हजार तीन सौ साठ हो गई है, जबकि मृतकों की संख्या चार लाख सत्तर हजार पांच सौ सत्तर हो गई है। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर की सरकार से बात करने के लिए संयुक्त किसान मोर्चा ने बनाई है पांच सदस्यों की कमेटी। राकेश टिकैत ने कहा, आंदोलन रहेगा जारी। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि संयुक्त किसान मोर्चा की शनिवार को बैठक हुई, जिसमें कि एमएसपी, किसानों से केस वापसी जैसे मुद्दों पर अब सरकार से बातचीत के लिए पांच सदस्यों की कमेटी पर सहमति बन गई है। पर यहाँ पर आपको बता दें कि राकेश टिकैत ने एक बार फिर से दोहराया, जब तक एमएसपी और किसानों पर दर्ज केस वापस नहीं हो जाते, शहीद किसानों को मुआवजा नहीं मिल जाता, तब तक आंदोलन जारी रहेगा। हम कहीं नहीं जा रहे। किसान मोर्चा की अगली बैठक सात दिसंबर को होगी। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर की इकतीस दिसंबर तक फाइल कर दें इनकम टैक्स रिटर्न, नहीं तो देना पड़ सकता है दस हजार का जुर्माना। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि वित्त वर्ष 2020-21 के लिए 31 दिसंबर तक इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना है। टैक्स एक्सपर्ट के मुताबिक समय रहते आईटीआर फाइल करने से न केवल पेनल्टी से बच पाएंगे, बल्कि इसके कई और भी फायदे हैं। आपको बता दें कि निर्धारित तारीख के भीतर आईटीआर दाखिल नहीं करने पर आपको दस हजार रुपए तक का भारी जुर्माना चुकाना पड़ सकता है, पर समय रहते आईटीआर दाखिल करते हैं तो इस जुर्माने से आप बच सकते हैं। अगर आप समय पर आईटीआर दाखिल करते हैं तो आयकर विभाग से नोटिस की परेशानियों से आप बच सकते हैं। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर कि दक्षिण अफ्रीका में पांच साल से कम उम्र के बच्चों को सबसे बड़ा शिकार बना रहा है ओमिक्रॉन। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि दक्षिण अफ्रीकी विशेषज्ञों ने छोटे बच्चों में कोविड 19 संक्रमण की बढ़ती संख्या के बारे में चिंता व्यक्त की है। यहाँ तक कि देश में शुक्रवार को सोलह हजार पचपन संक्रमण और 25 मौतें भी दर्ज की गई हैं। आपको बता दें कि अधिकारियों ने कहा कि हमने हमेशा देखा है अतीत में बच्चों को बहुत अधिक भर्ती नहीं किया गया। तीसरी लहर में हमने पांच से कम उम्र के बच्चों को और पंद्रह से उन्नीस साल के किशोरों में अधिक प्रेशर देखा है। तो दोस्तों, क्या लगता है इस तीसरी लहर में बच्चों पर ही खतरा ज्यादा मंडरा रहा है?
अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर की लालू बोले, जातीय जनगणना के लिए करेंगे आंदोलन, जो रास्ते में आएगा, हवा में उड़ जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने ये कह दिया है कि जातीय जनगणना के रास्ते में जो आएगा, हवा में उड़ जाएगा। जातिगत जनगणना करानी ही होगी, तभी गरीब गुरबों को उनका सही हक मिल पाएगा। उन्होंने कहा कि अगर जातीय जनगणना नहीं होती है तो राजद आंदोलन करेगा। दिल्ली में स्वास्थ्य लाभ कर रहे राजद सुप्रीमो ने मीडिया से बातचीत में नीतीश सरकार की शराबबंदी को पूरी तरह फेल बता दिया है। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर की कैप्टन के राह पर चलेंगे गुलाम नबी आज़ाद। कश्मीर में रैलियों की भीड़ से गदगद कांग्रेस छोड़ बना सकते हैं अपनी नई पार्टी। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आज़ाद द्वारा जम्मू कश्मीर में जनसभाओं की तेज रफ्तार ने अटकलों को हवा दे दी है कि पूर्व राज्यसभा सांसद, जो कि पार्टी से असंतुष्ट जी ट्वेंटी थ्री समूह का हिस्सा भी हैं, जल्दी अपना खुद का संगठन लॉन्च कर सकते हैं। आज़ाद ने अपनी चुप्पी तोड़ी है, लेकिन कांग्रेस की आलोचना करते हैं। पुंछ में एक जनसभा में उन्होंने कहा कि वो 2024 के चुनाव में कांग्रेस को 300 सीटें जीतता नहीं देख रहे हैं। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर कि इन पाँच राज्यों में चक्रवात जवाद का खौफ मचा सकता है भारी तबाही, जारी हुआ अलर्ट। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि चक्रवाती तूफ़ान जवाद के आंध्र प्रदेश के तटों से शनिवार को टकराने की संभावना बताई गई थी। इससे उड़ीसा, तमिलनाडु, अंडमान, निकोबार और बंगाल भी प्रभावित होने की आशंका है। आपको बता दें कि प्रशासन ने चक्रवात से निपटने की पूरी तैयारियाँ कर ली हैं। जवाद के प्रभाव से उत्तर आंध्र प्रदेश और कोस्टल उड़ीसा के तटीय इलाकों में बारिश हो सकती है। साथ ही आपको बता दें कि इसकी वजह से भारी बारिश होने की पूरी पूरी संभावना है। बंगाल में बारिश होगी। जवाद अभी पुरी से 400 किलोमीटर दूरी पर था, तभी उड़ीसा पहुँचने पर इसकी गति 50 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। और इसी के साथ दोस्तों, अगली बड़ी खबर की बाइडन ने पुतिन को दी है चेतावनी। हम नहीं मानते कोई भी लक्ष्मण रेखा, यूक्रेन पर हमला करने को लेकर किया आगाह। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने शुक्रवार को कहा कि वो एक व्यापक पहल पर काम कर रहे हैं, जिससे कि रूसी राष्ट्रपति पुतिन के लिए यूक्रेन पर हमला करना बहुत कठिन हो जाएगा। बाइडेन ने संवाददाताओं से कहा, यूक्रेन के मुद्दे पर हम सभी को एक साथ ला रहे हैं और मुझे लगता है कि वो पुतिन को कदम बढ़ाने से रोकने के लिए व्यापक पहल होगी। रूसी राष्ट्रपति के लिए यूक्रेन पर हमला करना बेहद कठिन हो जाएगा। और आपको बता दें कि बाइडेन ने कहा कि मैं रूस की लक्ष्मण रेखा यानी कि रेड लाइन जैसी कोई शर्त स्वीकार नहीं करता। यहाँ पर आपको बता दें कि पुतिन के विदेश मामलों के सलाहकार ने कहा कि ऑनलाइन वार्ता की तैयारियाँ हो चुकी है। राष्ट्रपति पुतिन और उनके अमेरिकी समकक्ष बाइडन के बीच अगले हफ़्ते वार्ता हो सकती है। उधर अगले हफ़्ते बाइडन और यूक्रेन के राष्ट्रपति के बीच भी वार्ता प्रस्तावित है। दोस्तों, आज के लिए बस यहीं तक। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें।